हेलो एब्रिवान वेल्कम बैक तो माई चानल ब्यूटी हट आज मैं आपके साथ निव्या डियोड्रेंट का रिव्यू शेयर करने वाली हूं तो इस वीडियो का इन तक जरूर देखना जिससे आपको पता चल सा है कि यह रोल ऑन डियोड्रेंट कैसा है सब्सक्राइब कीज कीजिए लेटिस वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए तो यह है निव्या डियोड्रेंट प्रिटेक्टन केर रोल उन इस पर मेंशन है कि यह 48 अर्ट तक प्रिटेक्शन देता है इसमें 0% अलकोहल है और इसमें निव्या क्रेम के इंड्रियंट्स भी हैं सबसे पहले बात करते है इसकी पाकेजिंग की तो यह से ग्लास पॉर्टल में और यह उसकी प्लास्टिक KЯ आपको मिलती है टॉपपर और ग्लास पॉर्टल में होने की वज़े से मुझे थोड़ा सा वेटिड लगा यही अगर plastic bottle होती तो इतना weighted नहीं होता बट glass होनी के विए से थोड़ा weighted है वैसे इस bottle में ये product बिल्कुल safe रहता है leakage का भी कोई chance नहीं है because cap अच्छे से tightly secure करके रखती है product को बहुत अच्छे से tight cap है इसकी और इसे rotate होकर ये open होती है तो वैसे तो आप इसको traveling में carry कर सकते हैं बट बहुत ही care के साथ क्योंकि glass bottle होनी की वज़े से आपको इसका ध्यान रखना पड़ेगा और जैसा कि मैंने का थोड़ा ये weighted मुझे लगा है बाकी product इसमें से बिल्कुल भी leak नहीं होगा अब चाहो तो इसको carry कर सकते हो और company का claim यही है कि ये alcohol free है और ये skin को protect करता है तो जैसा कि इसमें लिखा है कि इसमें सारे ingredients निव्या क्रेम वाले ही हैं तो अलग से इनोंने इस पर कोई भी ingredient mention नहीं किया है बाकी मैं आपकी convenience के लिए आपको स्क्रीन पर दिखा देती हूं तो आप स्क्रीन पर इसके सारे ingredients चेक कर सकते हैं तो अगर आपको किसी भी ingredient से कोई issue है कोई allergic issue है तो आप इसको use मत कीजिएगा इस product की quantity है 50 ml और इसका price है 199 रुपीज और इसकी shelf life है 3 साल तो shelf life इसकी काफी अच्छी है और एक बॉटल भी आपकी काफी दिन चल जाती है प्राइस वाइस quantity भी इसमें सही दी हुई है और इसकी जो smell है वो काफी refreshing है बहुत ही अच्छी fragrance इसमें से आती है जैसे कि एक छोटा बचा जब नहा कर आता है उसको जब पूरा cream बगएर लगा कर त्यार करते हैं उसके पास स्मेल आती है सेम इसी टाइप से इसमें से बहुत अच्छी refreshing स्मेल आती है और यह जो fragrance इसकी पूरा दिन चलती है अच्छे से और यहाँ टॉप पर यह इसमें roller लगा हुआ है यह roll on है ऐसे और इसके अंदर यह ऐसे milky white कलर का liquid है बट जब आप इसको apply करते हैं तो वो transparent हो जाता है और ऐसे wet wet लगता है और यह आपको morning में लगाने के बाद पूरा दिन टिका रहता है आपको इसको बार-बार लगाने की ज़र्वरत नहीं है एक बार morning में apply करके यह आपका पूरा दिन अराम से चलता है और जैसे कि sweat की smell आती है नी पसीने की smell आती है तो यह उसको भी बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है बिल्कुल भी sweaty smell नहीं आए कि फिर जो कि इसकी सबसे अच्छी चीज है हां यह 48 घंटे पूरे 48 आर तो protection नहीं देता बट 24 घंटे बिल्कुल अराम से चल जाता है तो 24 घंटे भी काफी होते हैं इसको मैं कई बार use कर चुकी हूं इसको apply करने के बाद मुझे कोई भी eating इरिटेशन या redness जैसा कुछ भी नहीं हुआ है यह मेरी स्किन को अराम से सूट आ चुका है तो मेरा experience तो इसके साथ सही रहा है मेरी स्किन को इसने कोई भी हाम नहीं किया है और यह यूनिसेक्स है कोई भी इसको इजिली लगा सकता है कोई पार्टिकुलर जेंडर के लिए यह नहीं है जब आप इसको अंडरामस में apply करती हो तो थोड़ा wet feel होता है जैसा कि मैंने आपको भी दिखाया भी था बट यह वेटनेस थोड़ी देर में ही चली जाएगी काफी long time तक नहीं रहती है यह देखिया पहले वाली तो वेटनेस बिल्कुल dry होई चुकी है तो यह थोड़ी भी स्टिकी नहीं है बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं लगता स्किन पर और यह सही में alcohol free है तो यह आपकी स्किन को प्रिटेक्ट करेगा बटी जो स्टिक वाले रोलोंस होते हैं इनमें एंटी प्रेस्परिंग एजेंस होते हैं जो पोर्स को ब्लॉक कर देते हैं और स्वे लगाने के बाद तो वैसे तो यह वर्थ पाइंट प्रडाक्ट है और आपका पैसा वसूल रहेगा इसमें क्योंकि अपना काम बहुत अच्छे से करता है तो यह था मेरा आज का निव्या डियो रोलों का रिव्यू आप सब को वीडियो पसंद आई होगी तो अगर यह वी पर नहीं हो तो फड़ावट से सब्सक्राइब कर दो साथ में बैल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना जिसे मेरी हर एक नए वीडियो की नोडिफिकेशन आपको मिलती रहे तो ऐसी और वीडियो के साथ जल्दी मिलते हैं तब तक के लिए बाई एंड थैंक्स वर वाचिं झाल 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 झाल